हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 टॉप मुख्य बड़ी खबरों को। सदर अस्पतालों में मिलेगी 24 घंटे सुविधा। पलामू, हजारीबाग और रिम्स में छात्रावास बना रही कंपनी होगी टर्मिनेट, सीएम ने दिया निर्देश। CM hemant soren ने गुरुवार को स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा करते हुए कई अहम निर्णय लिए हैं। बैठक में शामिल अधिकारियों को कई निर्देश भी दिए हैं। अधिकारियों से कहा है कि पलामू और हजारीबाग मेडिकल कॉलेज एवं रिम्स रांची में छात्रावास बना रही कंस्ट्रक्शन कंपनी को टर्मिनेट करे। वहीं उन्होंने सभी सदर अस्पताल में 24 घंटे सातों दिन हेल्थ केयर सर्विस शुरू करने का निर्देश दिया है। इसकी शुरुआत दुमका सदर अस्पताल से होगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि वैसे युवा जिन्होंने पारा मेडिकल की ट्रेनिंग कर रखी है उसे पंचायत स्तरीय दवा दुकान योजना से जोड़े। मुख्यमंत्री ने बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं लोगों को मिले, इसके लिए चिकित्सकों और अन्य पारामेडिकल कर्मियों की नियुक्ति में तेजी लाने का निर्देश दिया। उन्होंने यह भी कहा है कि आवश्यकता अनुसार अनुबंध पर भी चिकित्सकों को नियुक्त करे ताकि किसी भी परिस्थिति में स्वास्थ्य व्यवस्था प्रभावित नहीं हो। वहीं पंचायत स्तर पर दवा दुकान की योजना के तहत जल्द से जल्द और ज्यादा से ज्यादा पंचायतों में दवा दुकान खोलने की प्रक्रिया तेज हो। एक्शन में आज झारखंड का उत्पाद विभाग रेवेन्यू में कमी और एमआरपी से अधिक दर पर शराब बेचने की लगातार मिल रही थी शिकायत। इक्यावन पदाधिकारियों का किया तबादला। झारखंड सरकार का उत्पाद विभाग एक्शन में ही रेवेन्यू में लगातार कमी और एमआरपी से अधिक कीमत पर शराब बेचने की विभाग को मिल रही शिकायत के बाद इक्यावन अधिकारियों का तबादला कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि जिन इक्यावन पदाधिकारियों का ट्रांसफर किया गया है उनमें आधे से अधिक ऐसे थे जिनका उनके जिले में तूती बोलती थी। विभागीय सूत्रों के मुताबिक कई अधिकारी लंबे समय से एक ही जगह पदस्थापित थे। आम लोगों के बीच से लगातार शिकायत मिलने के बाद विभाग ने रिव्यू किया। इस रिव्यू में कई बातें सामने आई, जिसके बाद विभाग ने चौंतीस अवर निरीक्षक उत्पाद व सत्रह सहायक अवर निरीक्षक उत्पाद का ट्रांसफर कर दिया है। मणिपुर की घटना पर झामुमो ने केंद्र सरकार का फूंका पुतला। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने रांची के अल्बर्ट एक्का चौक पर गुरुवार को केंद्र व मणिपुर सरकार का पुतला दहन किया। दरअसल मणिपुर की दो महिलाओं को निर्वस्त्र कर घुमाए जाने का वीडियो सोशल मीडिया पर फैलने के बाद देश के तमाम विपक्षी पार्टियों ने भाजपा सरकार का जमकर विरोध किया। बता दें कि कुछ महीनों से मणिपुर में चल रही हिंसा की तस्वीरें लगातार देखने को मिल रही थी, लेकिन हिंसा के सतहत्तर दिन बाद दो जो है निर्वस्त्र महिलाओं का वीडियो सामने आया है, जिसे देखकर हर कोई दंग रह जाता है। इस घटना के बाद देश के कोने-कोने से मणिपुर सरकार की आलोचना हो रही है। झारखंड में भी महागठबंधन में शामिल कांग्रेस ने मणिपुर की घटना को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृहमंत्री अमित शाह का पुतला दहन कर विरोध दर्ज कराया गया है। रेलवे यात्रियों के लिए अच्छी खबर, केवल बीस रुपए में मिलेगा भरपेट भोजन, तीन रुपए में मिलेगा पानी।
रेलवे में जनरल बोगी में सफर करने वाले यात्रियों के लिए अच्छी खबर है। अब रेलवे आपके लिए भरपेट भोजन बेहद सस्ते कीमत में उपलब्ध कराया जाएगा। रेलवे बोर्ड द्वारा जारी आदेश के अनुसार इन स्टॉलों को उस जगह लगाया जाएगा जहां जनरल बोगी आकर खड़ी होंगी, ताकि लोगों को भोजन की तलाश के लिए ज़्यादा दूर न जाना पड़े। वहीं रेलवे की ओर से इस योजना पर देश के स्टेशनों पर काम शुरू करने की योजना बनाई जा रही है। हालांकि कहा गया है कि पहले कुछ स्टेशनों पर इसे शुरू किया जाएगा। यह प्रावधान इक्यावन स्टेशनों पर लागू किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार फिलहाल रेलवे इसे ट्रायल करने के मकसद से छह महीने चलाएंगे। इसके बाद इसे अच्छी फीडबैक मिलने पर इसका विस्तार किया जाएगा। रेलवे ने कहा है कि इस फैसले से रेलवे में गरीब भी कम कीमत में अच्छा खाना खा सकेंगे। झारखंड में 25 जुलाई तक होगी बारिश, इन इलाकों में येलो अलर्ट, वज्रपात की चेतावनी। झारखंड की राजधानी रांची सहित आसपास के जिलों में 25 जुलाई तक बारिश का पूर्वानुमान व्यक्त किया गया है। कल गुरुवार को भी रांची के कई इलाकों में सुबह से ही बादल छाए रहे और जमकर बारिश हुई। मौसम विभाग ने अनुमान व्यक्त किया है कि अगले कुछ दिनों तक राज्य का मौसम ऐसा ही रहेगा। कुछ जिलों में आगामी 25 जुलाई तक रुक रुक कर हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। मौसम विभाग ने कहा है कि 25 जुलाई तक राज्य भर में रुक रुक कर बारिश होगी। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है, इसलिए लोगों को सतर्क रहना चाहिए। सीएम के पोस्टर बैनर फाड़ने के मामले में पुलिस ने पांच लोगों को किया गिरफ्तार। झारखंड के गिरिडीह जिले के डुमरी में बुधवार को मुख्यमंत्री के कार्यक्रम से पहले कुछ असामाजिक तत्वों ने डुमरी बेरमो पथ के किनारे लगे मुख्यमंत्री के पोस्टर और बैनर को फाड़ दिया था। एक दो नहीं बल्कि कई पोस्टरों बैनरों को फाड़ दिया गया था। इस मामले को लेकर प्रशासन ने गंभीरता से लिया। मामले की प्राथमिकी दर्ज करते हुए पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इसके बाद उन्हें जेल भेज दिया गया है। इस बात की पुष्टि डीएसपी संजय राणा और डुमरी एसडीपीओ मनोज कुमार ने की है। सड़क हादसे का शिकार हुए झारखंड के मंत्री, बाल बाल बची जान, तीन बॉडीगार्ड्स जख्मी। बड़ी खबर झारखंड के कोल नगरी धनबाद से, जहां ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम एक सड़क हादसे का शिकार हो गए हैं। इस हादसे में आलमगीर आलम की जान बाल बाल बच गई। घटना धनबाद के कतरास थाना अंतर्गत एनएच बत्तीस की है। जानकारी के मुताबिक लिलोरी मंदिर के समीप बने अंडरपास में मंत्री की गाड़ी हादसे का शिकार हो गई। हादसे के दौरान तीन गाड़ियां आपस में टकरा गई, जिसमें तीन पुलिसकर्मी घायल हो गए। घायल पुलिसकर्मियों को नजदीकी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। पुलिसकर्मियों से मिलने सीओ बागमारा और कतरास थाना प्रभारी अस्पताल पहुंचे। जानकारी के मुताबिक ग्रामीण विकास मंत्री दुमका से रांची जा रहे थे। इसी दौरान यह हादसा हुआ। हालांकि हादसे में वह बाल बाल बच गए। घटना के बाद मंत्री रांची के लिए रवाना हो गए। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने मणिपुर की घटना को देश का काला अध्याय बताया। पीएम मोदी पर भी कसा तंज। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मणिपुर में दो आदिवासी महिलाओं के साथ हुई घटना की घोर निंदा करते हुए कहा है कि यह घटना देश के इतिहास में काला अध्याय के रूप में दर्ज किया जाएगा। झारखंड मुक्ति मोर्चा झामुमो के कार्यकारी अध्यक्ष ने कहा है कि 80 दिनों से मणिपुर में अराजकता की स्थिति बनी हुई है। कल एक ऐसा दृश्य सामने आया जिसको बयान नहीं किया जा सकता है। गुरुवार को जब लोकसभा का सत्र शुरू हो रहा है तब जाकर हमारी केंद्र की सरकार ने चुप्पी तोड़ी है। हेमंत सोरेन ने आगे कहा है कि केंद्र सरकार ने चुप्पी भी कैसी तोड़ी है उसे आप भी देख रहे हैं।
पूरी दुनिया देख रही है। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर तंज कसते हुए कहा है कि बहुत दुर्भाग्य की बात है कि एक और आप देश को विश्व गुरु बनाने चले हैं, आप देश के सर्वांगीण विकास की बात करते हैं, दुनिया के अलग अलग देशों में आपका भव्य स्वागत होता है, लेकिन आपके अपने ही देश में राज्यों के अंदर गृह युद्ध छिड़ा हुआ है। किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी, इस दिन जारी होगी पीएम किसान की चौदहवीं किस्त। झारखंड में पीएम किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त का इंतजार कर रहे किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की चौदहवीं किस्त जल्द जारी हो सकती है। मिली जानकारी के अनुसार 28 जुलाई को करोड़ों किसानों के बैंक खाते में दो हजार रुपए की राशि ट्रांसफर की जाएगी। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि पीएम नरेंद्र मोदी इस दिन करीब 9 करोड़ रजिस्टर्ड किसानों के खाते में दो दो हजार रुपए ट्रांसफर करेंगे। बता दें कि अब तक किसानों को तेरहवीं किस्त की राशि दी गई है और अब लोगों को अब चौदहवीं किस्त का इंतजार है। Jharkhand JSSC lab assistant admit card J S S C dot N I C dot I N पर घोषित इस लिंक से करें डाउनलोड। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी ने लैब असिस्टेंट परीक्षा 2023 के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। वे सभी उम्मीदवार जिन्होंने लैब असिस्टेंट परीक्षा 2023 के लिए आवेदन किया था, आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर लैब असिस्टेंट एडमिट कार्ड 2023 डाउनलोड कर सकते हैं। लैब असिस्टेंट परीक्षा 2023 का आयोजन 27 जुलाई 2023 को विभिन्न केंद्रों पर किया जाएगा। चतरा में नक्सलियों ने लगाई जेसीबी में आग, सड़क निर्माण में लगी थी जेसीबी, माओवादियों ने देर रात दिया घटना को अंजाम। झारखंड के नक्सल प्रभावित इलाके चतरा में बुधवार देर रात हथियारबंद माओवादियों ने जेसीबी में आग लगा दी है। माओवादियों ने लावालौंग थाना क्षेत्र की टुनगुन गांव में निर्माण कार्य में लगी जेसीबी में आग लगाई है। माओवादी एक बार फिर इन इलाके में अपनी सक्रियता बढ़ा रहे हैं। चतरा में माओवादियों ने निर्माण कार्य में लगी जिस जेसीबी में आग लगा दी वह गांव के ही ठेकेदार शंकर साव की बताई जा रही है। स्थानीय ग्रामीणों ने इस हमले के संबंध में बताया है कि देर रात हथियारबंद लोग अचानक गांव पहुंचे और खुद को माओवादी बताया, जेसीबी में आग लगा दी। जेसीबी का इस्तेमाल टुनगुन बधार पथ निर्माण कार्य में लगा था। अब इस पूरे मामले की जांच पुलिस कर रही है। स्थानीय थाना प्रभारी ने कहा है कि इसमें नक्सलियों का हाथ है या किसी जो है लोकल गिरोह का या शरारती तत्वों का, जांच के बाद ही पता चलेगा। रिम्स मैनेजमेंट और छात्रों के बीच तनातनी जारी, रिम्स निदेशक और डीन का किया घेराव, हॉस्टल खाली करने में हो रही परेशानी पर प्रबंधन ने लिमिटेड छात्रों को दी राहत। रिम्स प्रबंधन की ओर से एकेडमिक ईयर 2019-22 बैच के स्टूडेंट्स को हॉस्टल खाली करने का आदेश दिए जाने के बाद से कैंपस में तनातनी का माहौल बना रहा। मंगलवार को रिम्स हॉस्टल में मेडिकल छात्रों के दो गुटों के बीच मारपीट के बाद हॉस्टल खाली करने का आदेश दिया गया। गुरुवार शाम सात बजे तक हॉस्टल खाली करने को कहा गया, लेकिन अपनी कई परेशानियों को लेकर छात्र इसका विरोध कर रहे थे। इसी मामले को लेकर गुरुवार को आक्रोशित छात्रों ने रिम्स निदेशक डॉक्टर आर के गुप्ता को घेर लिया। सुरक्षा में तैनात जवानों ने काफी मशक्कत के बाद उन्हें बाहर निकाला, जबकि डीन स्टूडेंट्स डॉक्टर शिव जो है प्रिय को प्रशासनिक भवन में घेरे रखा। बाद में छात्रों को समझाया गया।
नर्सिंग में नामांकन के लिए झारखंड के निवासी होने की बाध्यता खत्म, जेसीई सीईबी ने दोबारा शुरू की आवेदन प्रक्रिया। सरकारी व गैर सरकारी नर्सिंग संस्थानों में नामांकन के लिए झारखंड के स्थानीय निवासी होने की बाध्यता खत्म कर दी गई है। स्वास्थ्य विभाग के निर्णय के बाद झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद जेसीई सीईबी ने विज्ञापन के उस भाग को हटा दिया जिसमें स्थानीय निवासी होने की शर्त रखी गई थी। हालांकि अब कहा गया है कि झारखंड के पात्र अभ्यर्थियों के नामांकन के बाद रिक्त रहने वाली सीटों पर अन्य जो है पात्र अभ्यर्थियों का नामांकन हो सकेगा। इसी के साथ जेसीई सीईबी ने आवेदन की प्रक्रिया दोबारा शुरू कर दी है। नर्सिंग पाठ्यक्रम, बीएससी नर्सिंग एवं जो है नर्सिंग पाठ्यक्रम में नामांकन हेतु वैसे अभ्यर्थी जो पूर्व में स्थानीयता की बाध्यता या किसी कारणवश आवेदन नहीं कर पाए हैं, वे 21 से 29 जुलाई तक आवेदन ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। जो अभ्यर्थी पूर्व में आवेदन कर चुके हैं उन्हें दोबारा आवेदन करने की आवश्यकता नहीं होगी। सत्रह अगस्त को होगी प्रदीप यादव मामले की सुनवाई। महिला के साथ यौन शोषण मामला, हाईकोर्ट ने दुमका की एमपी एमएलए कोर्ट में चल रही सुनवाई पर रोक रखी बरकरार। झारखंड हाईकोर्ट में गुरुवार को पोड़ियाहाट से कांग्रेस के विधायक प्रदीप यादव के महिला के साथ यौन शोषण मामले की सुनवाई हुई। यह सुनवाई न्यायमूर्ति नवनीत कुमार की कोर्ट में हुई। गुरुवार को हुई सुनवाई में हाईकोर्ट ने दुमका के एमपी एमएलए कोर्ट में इस मामले से संबंधित चल रही कार्रवाई पर रोक जारी रखी है। कोर्ट ने मामले के विस्तृत सुनवाई के लिए सत्रह अगस्त की तारीख निर्धारित की है। पीएम और होम मिनिस्टर का पुतला जलाया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की नारा देने वाली भाजपा यह बताए कि क्या इस तरह से बचेगी बेटियां, बोले राजेश ठाकुर। मणिपुर में महिलाओं के साथ हुई अमानवीय एवं शर्मनाक घटना के खिलाफ प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने राजधानी रांची के अल्बर्ट एक्का चौक पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृहमंत्री अमित शाह का पुतला फूंका, जहां प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा कि यह अत्यंत शर्मनाक और निंदनीय है। इक्कीसवीं सदी में भी एक महिला के साथ इस तरह की बर्बरता की जाती है। उन्होंने कहा कि इस तरह की घटना भाजपा शासित प्रदेशों में ज़्यादा घट रही है। उन्होंने कहा है कि मणिपुर की इस घटना सिर्फ मणिपुर ही नहीं पूरे भारतवर्ष को शर्मसार किया है। उन्होंने कहा है कि बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ की नारा देने वाली भाजपा यह बताए कि क्या इस तरह से बेटियां बचेगी। उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार ऑल is well का दिखावा कब बंद करेगी, मणिपुर के मुख्यमंत्री को कब हटाया जाएगा। प्रधानमंत्री की चुप्पी और निष्क्रियता मणिपुर को अराजकता की ओर धकेल दिया। लंपी वायरस को लेकर विभाग अलर्ट, पशु चिकित्सकों की छुट्टी रद्द, एडवाइजरी जारी। देश के कई हिस्सों में बारिश में लंपी वायरस का प्रकोप दिख रहा है, वहीं पशुओं में भी कई तरह की बीमारियां फैल रही है। इसको देखते हुए जिला पशुपालन विभाग ने पशुपालकों के लिए एडवाइजरी जारी की है। इसके बाद से पशुपालक विभाग ने वैक्सीनेशन का काम को तेज कर दिया है। वहीं पशुपालन विभाग के चिकित्सकों को कहा गया है कि वे लोग छुट्टी में नहीं जाएं, छुट्टियों को तत्काल रद्द कर दी गई है।
गुमला सदर अस्पताल गेट के समीप ऑटो में महिला ने बच्चे को दिया जन्म। गुमला सदर अस्पताल प्रबंधन एवं नर्सों की सजगता से गुरुवार को जच्चे बच्चे की जान बचाई गई। प्रसव पीड़ा के बाद अंतिम क्षण में एक महिला को ऑटो में बैठाकर सदर अस्पताल लाया गया। अस्पताल पहुंचते ही महिला का ऑटो में ही प्रसव हुआ। इस दौरान तुरंत नर्सों ने ऑटो में ही महिला का प्रसव कराते हुए इलाज किया। इस दौरान जच्चा बच्चा दोनों स्वस्थ है। जानकारी के अनुसार सदर अस्पताल गुमला के मुख्य गेट पर साई जो है टांगर टोली लोदाम निवासी मिनहाज बीबी का प्रसव ऑटो में हो गया। प्रसव होने की सूचना मिलने पर नर्सों ने ऑटो में ही इलाज कर जच्चा बच्चा को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उनका उपचार जारी है। नर्सों ने बताया है कि प्रसव नॉर्मल हो गया, दोनों जच्चा बच्चा सुरक्षित हैं। सीएम से मिले विकास आयुक्त, टीबी उन्मूलन में रांची को मिले गोल्ड मेडल को किया भेंट। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से झारखंड मंत्रालय में गुरुवार को राज्य के विकास आयुक्त सह अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य चिकित्सा शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग अरुण कुमार सिंह ने मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने विश्व यक्ष्मा दिवस 2023 के अवसर पर वाराणसी में हुए कार्यक्रम में टीबी उन्मूलन को लेकर श्रेष्ठ कार्य करने के लिए रांची जिले को गोल्ड मेडल तथा प्रमाण पत्र मुख्यमंत्री को सप्रेम भेंट की। विपक्षी पार्टी के नाम पर सुदेश का तंज, कहा इंडिया नाम रखकर देशवासियों को ठगना चाहते हैं। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर 18 जुलाई को एनडीए की बैठक में शामिल होकर आज सुप्रीमो सुदेश महतो रांची लौट गए हैं। रांची पहुंचने के बाद एयरपोर्ट पर उन्होंने कहा कि बैठक में लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा हुई, साथ ही किस प्रकार से एनडीए को ज़्यादा वोट मिले इसे लेकर भी चर्चा की गई। बैठक में एनडीए के वरिष्ठ नेताओं के द्वारा सभी दलों को यह बताया गया है कि किस प्रकार से समन्वय बनाकर आगामी चुनाव में काम करना है। सुदेश महतो ने बेंगलुरु में यूपीए और विपक्षी दलों की बैठक पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि विपक्षी पार्टियों की एकता देखने के बाद यह कहना गलत नहीं होगा कि सिर्फ आगामी लोकसभा चुनाव के लिए ही एकजुट हुई है, उन्हें जनता की समस्याओं से कोई मतलब नहीं है। आजसू प्रमुख सुदेश महतो ने कहा कि जिस प्रकार से एनडीए में शामिल सभी दल पिछले कई वर्षों से देश के हित के लिए काम कर रहे हैं, उसी प्रकार से विपक्षी पार्टियों की मानसा कहीं से भी देखने को नहीं मिल रही है। उनकी एकजुटता सिर्फ और सिर्फ आगामी चुनाव में जीत और सत्ता पाने के लिए जो है हुई है। घर में जमीन पर सो रहा था दंपति, सांप काटने से पति पत्नी की मौत, झाड़ फूंक ने ली जान। पलामू जिले के नौडीहा बाजार प्रखंड के गुलाबझरी गांव के नावाडी टोला में बीती रात सर्पदंश सांप काटने से पति पत्नी की मौत हो गई। दंपति को शुरुआत में प्राथमिक इलाज के लिए प्राइवेट डॉक्टर के पास ले जाया गया, बाद में उन्हें झाड़ फूंक के लिए ले जाया गया। स्वास्थ्य में कोई सुधार नहीं होने के बाद उन्हें सरकारी अस्पताल लाया गया, जहां जांच के बाद डॉक्टरों ने उन्हें मृत्यु घोषित कर दिया। बताया जा रहा है कि इलाज कराने के बजाय झाड़ फूंक से इनका स्वास्थ्य और खराब होता गया। बिना देर किए इन्हें बेहतर इलाज मिलता तो इनकी जान बच सकती थी। अंधविश्वास में इनकी मौत हो गई। मृतक बैजनाथ के तीन बेटे और तीन बेटियां हैं। इनमें एक बेटी और दो बेटियों की शादी कर चुका था। बड़ा बेटा दूसरे राज्य में मजदूरी का काम करता है। दो बेटे और एक बेटी बारह वर्ष से कम आयु के हैं।
दिल्ली में मिले झारखंड के दो पूर्व सीएम। झारखंड के दो पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास और अर्जुन मुंडा की मुलाकात देश की राजधानी दिल्ली में हुई। दोनों पूर्व मुख्यमंत्रियों ने झारखंड की राजनीति और पार्टी को राज्य में मजबूत करने को लेकर आधे घंटे तक मंत्रणा की। बता दें कि वर्तमान में अर्जुन मुंडा केंद्रीय मंत्री हैं। इससे पहले रघुवर दास की पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में झारखंड के बीजेपी प्रदेश प्रभारी बाबूलाल मरांडी से भी मुलाकात हो चुकी है। इधर दिल्ली में रघुवर दास और अर्जुन मुंडा की मुलाकात को लेकर राजनीतिक चर्चा भी होने लगी है। हजारीबाग के चौपारण में डॉक्टर तौशिब आलम के क्लिनिक में गोलीबारी, रंगदारी की मांग को लेकर छोड़ा पर्चा। हजारीबाग जिले के चौपारण प्रखंड अंतर्गत महाराजागंज चौक के पास रहने वाले डॉक्टर तौशिब आलम ने क्लिनिक पर अपराधियों ने करीब जो है 20 मिनट तक गोलीबारी किया है। इस गोलीबारी में क्लिनिक के सामने खड़ी कार क्षतिग्रस्त हो गई। इस दौरान क्लिनिक के पास रंगदारी की मांग जो है संबंधित पर्चा भी छोड़ा गया। अपराधियों के इस गोलीबारी के बाद चिकित्सक को डॉक्टर जो है तौशिब आलम के परिवार वाले घर से बाहर निकले। घर आते ही घर की और नज़र डाली गई तो कार का शीशा टूटा पाया। इसके बाद गुरुवार की दोपहर डॉक्टर के मोबाइल फ़ोन पर कॉल आया। फ़ोन करने वाला खुद को जो है सरकार गिरोह की बात बात करते हुए रात में गोली चलाने की जो है जिम्मेदारी ली। साथ ही लेवी की मांग भी की गई। अपराधियों ने डॉलर से ही जो लेवी कहाँ देना है इसकी सूचना फ़ोन पर देने की बात कही। स्कूटी सवार युवक युवती पर पेड़ गिरा, इलाज के दौरान दोनों की गई जान। झारखंड में सड़क हादसों के मामलों में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। इसी कड़ी में अब एक और ताजा मामला रांची से निकलकर सामने आ रहा है। यहाँ एक दर्दनाक हादसे में स्कूटी सवार युवक और युवती की मौत हो गई। बताया जाता है कि उन पर पेड़ आ गिरा, जिससे मौके पर ही दोनों की मौत हो गई। घटना रांची के एलपीएन सहदेव चौकी है। दरअसल राजधानी रांची में एक दर्दनाक हादसे में स्कूटी सवार युवक और युवती की मौत हो गई। उन पर पेड़ गिरा, जिससे मौके पर ही दोनों की मौत हो गई। यह घटना रांची के एलपीएन सहदेव चौकी है, जहां स्कूटी सवार युवक और युवती पर पेड़ गिरा। हादसे के समय दोनों सड़क पार कर रहे थे। पुलिस ने शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया है। या एरिया जो है आर्मी के कंट्रोल में आता है। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय व झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय में बारह छात्राओं के एडमिशन पर रोक। रांची जिले के कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों एवं झारखंड बालिका आवासीय विद्यालयों में छात्राओं के एडमिशन को लेकर रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा की अध्यक्षता में जिला स्तरीय समिति की बैठक आयोजित की गई। शैक्षणिक सत्र 2023-24 में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों एवं झारखंड बालिका आवासीय विद्यालय में कुल बारह जो है बालिकाओं के नामांकन पर सहमति बनी है। इस दौरान बिहार झारखंड के नामांकन पर विशेष जोर दिया गया है। रांची के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने सभी जो चयनित बालिकाओं को नामांकन होने पर बहुत बधाई दी है और बेहतर भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी है। आपको बता दें कि शैक्षणिक सत्र 2023-24 में नामांकन गांधी आपको बता दें कि शैक्षणिक सत्र 2023-24 में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों में झारखंड बालिका आवासीय विद्यालयों में नामांकन के लिए खलारी, बुंडू, अनगढ़ा एवं कांके प्रखंड की बिरहोर याचिकाओं पर विशेष जोर दिया गया है।
ढुलू ने हेमंत सोरेन से मांगा इस्तीफा। बागमारा विधायक ने महाराष्ट्र में मजदूरों के लिए सेंटर खोलने पर पूछा, क्या झारखंड में रोजगार नहीं? महाराष्ट्र में मजदूरों के लिए सेंटर खोलने के विरोध में बाघमारा विधायक ढुल्लू महतो ने इस्तीफे की मांग की है। गुरुवार को सर्किट हाउस में एक प्रेस वार्ता के दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर जमकर निशाना साधा है। मुख्यमंत्री पर कटाक्ष करते हुए बाघमारा विधायक ने कहा है कि झारखंड को पूरे देश में धनी राज्य से जाना जाता है और मुख्यमंत्री झारखंड के मजदूरों को बाहर नौकरी करने भेज रहे हैं। वही कहा है कि यह झारखंड के लिए गर्व की बात होती कि बाहर के मजदूर झारखंड में आकर काम कर रहे हैं। इस सरकार में झारखंड के मजदूर बाहर जाकर काम करे और कोई जो है महामारी आए तो भगा दिया जाए। यहाँ झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस की गठबंधन की सरकार नहीं रहनी चाहिए। कहा है कि हेमंत विफल मुख्यमंत्री हैं, जिस राज्य का मुख्यमंत्री ऐसा हो उस राज्य का कभी भला नहीं हो सकता है। एनआईए कोर्ट में पेश किया गया फैयाज अंसारी, न्यायिक हिरासत में भेजा गया जेल। आईएसआईएस के संदिग्ध आतंकी की लोहरदगा से हुई गिरफ्तारी। झारखंड के लोहरदगा से गिरफ्तार किए गए आईएसआईएस के आतंकी फैयाज अंसारी को एनआईए रांची के स्पेशल कोर्ट में पेश किया गया, जहां से उसे न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया। गुरुवार को उसे लोहरदगा की न्यू रोड एरिया से गिरफ्तार किया गया। Intelligence bureau, national intelligence agency और दिल्ली पुलिस की टीम ने संयुक्त रूप से छापेमारी कर गिरफ्तार किया। जानकारी के मुताबिक एनआईए के द्वारा फैयाज अंसारी के पास से कई जो डिजिटल जो है एविडेंस जब्त किए गए हैं, जिससे उसके जो है आईएसआईएस से संपर्क होने की पुख्ता जानकारी मिली है। पलामू में अवैध खनन पर अमानत नदी के समीप छापेमारी, तीस हजार सीएफटी बालू जब्त, चार लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज। नदी घाटों से बालू खनन पर रोक है, इसके साथ ही बालू जमा स्टॉक करने पर भी प्रतिबंध है। इसके बाद भी अवैध बालू खनन व भंडारण जारी है। झारखंड के पलामू जिले में इसकी सूचना मिलते ही छापेमारी की गई। जिला खनन पदाधिकारी आनंद कुमार के नेतृत्व में गुरुवार को कार्रवाई की गई। सदर थाना क्षेत्र की अमानत नदी के समीप अलग अलग स्थानों पर बालू का अवैध भंडारण किया गया था। टीम ने तीस हजार सीएफटी अवैध बालू को जब्त किया। इसके साथ ही चार लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई। पलामू के जिला खनन पदाधिकारी आनंद कुमार ने कहा है कि 10 से 15 अक्टूबर तक नदी से बालू खनन पर पूरी तरह से रोक लगी हुई है। 15 अक्टूबर तक बालू खनन एवं भंडारण करना कानून कानूनन अपराध है। उन्होंने स्पष्ट कहा है कि बालू खनन करते पकड़े जाने पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी।